नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, इंडस्ट्री में काफ़ी तरह के वॉल्व्स यूज़ किए जाते हैं और आज की वीडियो के सारे क्वेश्चंस इन वॉल्व्स के ऊपर हैं। इस वीडियो को देखने के बाद वॉल्व्स कितने प्रकार के होते हैं और कहां-कहां पे इनका यूज़ किया जाता है वो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों, हमारे दूसरे चैनल जीके पॉइंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार उस चैनल को भी जाके जरूर चेक करें। और आज की वीडियो का लाइक का टारगेट रखा है 200 लाइक। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Question number one, what is the type of this valve and its application. दोस्तों, ये जो आप वॉल्व देख रहे हैं, आपने बताना है इन तीन ऑप्शन में से कि ये कौन सी टाइप का वॉल्व है और इसके लिए आपको पाँच सेकंड का समय मिलेगा। दोस्तों, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है Gate valve. और Gate valve का यूज ऑलमोस्ट काफी फ्लूइड में किया जाता है, जैसे कि एयर, ऑयल, गैस, वाटर और steam line. Question number two, what is the type of this valve and its application. दोस्तों, ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं, आपने इन तीन ऑप्शन में से इसकी टाइप बतानी है। जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे comment करके बताएं। पांच सेकंड आपके पास। दोस्तों, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है नाइफ Gate valve. और नाइफ Gate valve का यूज किया जाता है थिक लिक्विड के लिए। ईटीपी में वेस्ट वाटर में और स्लज की लाइन में इसका यूज किया जाता है। और स्लरी ट्रांसफर की जो लाइन होती है और पेपर मिल में पल्प ट्रांसफर की जो लाइन होती है वहां पे भी नाइफ Gate valve का यूज किया जाता है। Question number three, what is the type of this valve and its application. दोस्तों, इस पिक्चर को देख के जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे comment करके जरूर बताएं। पांच सेकंड है आपके पास। दोस्तों, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है globe valve. Globe valve का यूज किया जाता है फ्लो को कंट्रोल यानी रेगुलेट करने के लिए और इस वाल्व का यूज स्टीम, फीड वाटर की लाइन, एयर और ऑयल की लाइन में किया जाता है। Question number four, what is the type of this valve and its application. दोस्तों, तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पिक्चर आपके सामने है। जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे comment करके बताएं। और वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक जरूर कर दें। पांच सेकंड का समय आपके पास। दोस्तों, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है Ball valve. और ये जो आप टाइप देख रहे हैं ये टू पीस में है और एक आता है थ्री पीस में। और Ball valve का यूज किया जाता है वाटर, केमिकल और स्लरी ट्रांसफर की लाइन में। Question number five, what is the type of this valve and its application. दोस्तों, तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पांच सेकंड का समय है आपके पास। दोस्तों, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है बटरफ्लाई वॉल्व और इसका use water, gases, slurry transfer line और वैक्यूम्स की लाइन में किया जाता है। Question number six, what is the type of this valve and its application. दोस्तों, तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जो भी आपको टाइप लग रही है इस वॉल्व की नीचे comment करके जरूर बताएं। पांच सेकंड आपके पास।
दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है diaphragm valve और इस वॉल्व का यूज केमिकल्स की लाइन, एयर और वाटर की लाइन में किया जाता है और ये वाल आपको फार्मा और फूड इंडस्ट्री में देखने को मिल जाएंगे। Question number seven, what is the type of this valve and its application. दोस्तों तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पांच सेकंड आपके पास। दोस्तों ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है Piston valve और ये वॉल्व आपको गैसेस और लिक्विड दोनों की लाइंस में देखने को मिल जाएंगे। इस वॉल्व का यूज भी फ्लूइड के मोशन को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। Question number eight, what is the type of this valve and its application. दोस्तों पिक्चर देख के आपको जो भी सही आंसर लग रहा है नीचे comment करके जरूर बताएं। पांच सेकंड का समय आपके पास। दोस्तों ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है प्लग वाल्व और इस वाल्व का यूज एयर, गैसेस, वेपर्स की लाइन और वैक्यूम्स की लाइन में किया जाता है। Question number nine, what is the type of this valve and its application. दोस्तों ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं, आपने इंडस्ट्री में इस तरह के वॉल्व देखे होंगे, तो आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे comment करके बताएं। पांच सेकंड आपके पास। दोस्तों ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है प्रेशर रिलीफ वॉल्व और ये वॉल्व एक सेफ्टी की तरह काम करता है और इसका यूज गैसेस, एयर, वाटर और स्टीम लाइन में किया जाता है। Question number ten, what is the type of this valve and its application. दोस्तों ये वाल्व भी आपको इंडस्ट्री में सभी पंप की लाइंस में देखने को मिल जाएगा, तो जो भी आपको सही आंसर लग रहा है नीचे comment करके जरूर बताएं। पांच सेकंड आपके पास। दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है चेक वॉल्व और इस वॉल्व को एनआरवी यानी नॉन रिटर्न वाल्व भी बोलते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी है तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.